दोस्तों बात करें टीवी इंडस्ट्री की सबसे मशुहूर अभी नेत्रियों की तो उसमें अभी नेत्रिया आश्वी सिंग का नाम शुमार होता है जो कि अपनी दमदार एक्टरिंग और क्यूटनेस की वज़ों से दर्शुकों के बीच काफी मशुहूर है आश्वी सिंग में कदम रखा और कैसे आज ये टीवी इंडस्ट्री की सबसे पसंदिदा अभी नेत्रियों में शुमार हो गई है इसलिए आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको इनी सभी सवालों की जवाब देने जा रहे हैं जिसके बारे में अगर आप भी जाना चौहते हैं तो बने यहां से कंप्टीट की थी जहां पढ़ाई करने के दौरान आशी सिंग अपनी पढ़ाई में हमेशा ही काफी अच्छी रही तो वहीं दूसी तरफ जौंग सिंग और एक्टिंग में भी काफी जादा दल्चस्पी रखती थी जिसकी वजह से इनोंने अपनी शुरुआती स करना चौहती है और उसी में सक्सेस होना चौहती है पर एक चोटे शौर से आने की वजह से यह खुआब आशी सिंग को काफी जादा बड़ा रखता है क्योंकि आशी सिंग के पैरेंट्स ने इन्हें बहले ही उस समय काफी सपोर्ट किया हो पर इनके रिष्टेदार इस ची मुटे रोल जरूर पाती थी पर आशी सिंग ने कभी भी हिम्मत नहीं हा ली और अपने ऐसी जज़बे की वजह से साल 2018 में उन्हें पहली बार सीरियल ये उन दिनों की बात है में नैना का किरदार मिला जिसमें उन्होंने अपनी बैस्ट परफॉर्मेंस दी और यही जिसमें उन्होंने अवनीत कौर को रिप्लेस करते हुए यासमीन की भूमिका निभाई जिसमें दर्शकों ने न सर्फ अवनीत कौर की जगा इन्हें एकसेप्ट किया बल की काफी ज़ादा प्यार भी दिया यही वज़ा है कि आशी सिंग इंडस्ट्री में केवल कुछ ही शोस करके ज़ाना माना नाम बन गए जिनकी पॉपुलारिटी में आगे चार चान लगाए इनके शो मीत ने जिसमें उन्होंने एक काफी वोसट्राइल भूमिका निभाई अपने इस किरदार में जिस तरह यह हर्यांडवी में डायलोग बाजी करती है वो दर्शकों को इन कि तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले